हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आज की वीडियो में। आप सभी को पता होगा कि ideaforge कंपनी का आईपीओ आ रहा है, तो क्या हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए? जब इस कंपनी की अनाउंसमेंट हुई थी उस समय जो ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहे थे वो चल रहे थे 90% के अराउंड, लेकिन अभी जो प्रीमियम चल रहे हैं वो करंटली 70% के अराउंड का ग्रे मार्केट प्रीमियम शो हो रहा है। तो क्या ये पॉसिबिलिटी है कि इस कंपनी के जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो ज़ीरो या नेगेटिव हो सकते हैं? तो नहीं, इसके बहुत ही कम चांस है कि लिस्टिंग डे के दिन ये कंपनी से हमें नेगेटिव रिटर्न मिलेगा या कोई रिटर्न नहीं मिलेगा। तो इसमें हम अप्लाई तो कर सकते हैं, पर आपको एक बात और जाननी चाहिए कि हाल ही में कुछ महीने पहले, एक या दो महीने पहले, इस कंपनी के चार ड्रोन चार्जिंग के दौरान ब्लास्ट हो गए थे छत्तीसगढ़ के अंदर। लेकिन कंपनी का कहना है कि हमने जो भी इक्विपमेंट यूज़ करे हैं वो हाई क्वालिटी के थे, तो कंपनी अभी कह रही कि रीज़न हम एक्चुअल में फाइंड नहीं कर पाए, उस पर काम हो रहा है, लेकिन इसके रिगार्डिंग एक एफ I R भी हुई है। अब अगर मैं इसके फाइनेंशियल्स के बारे में बात करूँ तो 2020 में ये लॉस में थे, 21 में लॉस में थे, 22 के अंदर 44 करोड़ के प्रॉफिट में थे और 23 के अंदर ऑलमोस्ट 32 करोड़ का प्रॉफिट हो रहा है। और यहाँ पे टोटल बोरिंग्स भी देखूँ तो वो भी कुछ पहले 5 करोड़ की, फिर 50 करोड़ की, फिर 5 करोड़ की और अभी 86 करोड़ की हो रखी हैं। नेटवर्थ यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो नेटवर्थ बढ़ रही है धीरे धीरे कंपनी की, और यहाँ पे 2022 से कंपेयर करें 23 की तो ऑलमोस्ट डबल हो चुकी है, लेकिन टोटल रिवेन्यू डबल नहीं हुआ, टोटल एसेट्स डबल हो गए हैं। मतलब कि कंपनी की जो इन्वेस्टमेंट हो रही है वो एसेट्स में हो रही है, पर रिवेन्यू इस तरीके से ग्रोथ नहीं दिखा रहा है। बाकी अगर हम यहाँ पे ऑब्जेक्टिव की बात करें तो देखिए कंपनी की जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, सबसे पहले तो है रीपेमेंट करना, जो उन्होंने लोन ले रखा है, जो उनके ऊपर उधार है उसकी पेमेंट करेंगे। मतलब कि कंपनी के पास इतना पैसा नहीं हो पा रहा है कि वो अपनी कमाई से ये उधार चुका पाए। वो क्या कर रही है, जो हमसे पैसा लेंगी उससे उधार चुकाएंगी और दूसरी साथ फंडिंग करेंगी वर्किंग कैपिटल को, यानी कि डेली खर्चों के लिए भी इन्हें थोड़ी सी तंगी हो रही है। तो ओवरऑल अगर मैं ये चीज़ देखूँ और इनके जो फाइनेंशियल की बैलेंस शीट जो उन्होंने दिखा रखी है उसके अकॉर्डिंग मैं ये कहना चाहूँगा कि ये कंपनी पे अभी लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। मेरे ओपिनियन में मैं तो नहीं करने वाला। मेरा प्योर एम ये होगा कि जो भी लिस्टिंग गेन मिल रहा है मैं उसे कैप्चर करने की कोशिश करूँगा। अगर ये पॉसिबिलिटी लगेगी कि हाँ गेन बढ़ सकता है तो मैं ट्रेल करूँगा, लेकिन अपने हाथ में हुआ प्रीमियम नहीं जाने दूंगा। यही मेरा एम होने वाला है इस कंपनी को लेके। बाकी कंपनी ऑलरेडी ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है। अगर आप बात करेंगे एन आई आई की जो टेन लाख से अबव है तो वहाँ पे फोर टाइम्स आपको दिखेगा, और जो बिलो हैं वो टेन लाख से वहाँ सेवन टाइम्स दिखेगा। रिटेलर्स ने ऑलमोस्ट ट्वेल्व टाइम सब्सक्राइब कर लिया है, ट्वेल्व टाइम से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लिया है, और जो उनके एम्प्लॉयज़ हैं उन्होंने भी एट टाइम से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लिया है। तो ओवरऑल इस आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट के चांसेस बहुत कम है, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि आपके पास जितनी भी अकाउंट है अपने फैमिली में आप एक ही अकाउंट से अप्लाई कर सकते हैं अपने नाम से, चाहे आप किसी से कितने भी ब्रोकर में अपने अकाउंट खोल रखा हो। तो मल्टीपल अगर आप अकाउंट से, अगर आपके पास Zerodha भी है, एंजल ब्रोकिंग भी है, तो आप सबसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप मल्टीपल नाम से अप्लाई कर सकते हैं, पर एक पर्सन के नाम से सिर्फ एक बार ही अप्लाई हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे पैन कार्ड जो भी अप्लाई होता है वो पैन कार्ड से लिंक होना चाहिए, तो वो पैन कार्ड के हिसाब से काउंट करते हैं। तो डिफरेंट अकाउंट अगर आपने खोल रखे अपने फैमिली मेंबर के तो आप सबके नाम से अप्लाई कर पाएंगे और इस तरीके से आपके अलॉटमेंट के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मैं इस आईपीओ में अप्लाई कर रहा हूँ, ये बात कंफर्म है। बाकी आप अपनी तरफ से स्टडी कीजिएगा और उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।